सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नश्कार दोस्तो मेरा नाम होतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारी यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो हमने एंटी यूजी सी नेट दिसंबर 2019 एक पेड़ वर्टसप ग्रूप बनाया है इस ग्रूप में हम आपको दोस्तो सिस्टमेटिक ढंग से स्टड़ी करवाएंगे इस ग्रूप में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी वो थेयरोटिकल होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और हमारे इस ग्रूप को जोइन कीजिए और अपनी स्टड़ी अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है अभी जो हमारा न्यू स्लेवस आया है दोस्तों यूजी से नेटपेपर फर्ष्ट के लिए तो उसके इंदर एक और टोपिक न कोशन आ सकते हैं तो देखते हैं कि ये कोशन किस तरह से होंगे इसमें देखे दोस्तों वैसे तो हमने जो हमारी पिछली क्लासेज होती थी दस्वी क्लास में हमने पढ़ा है आठ्वी क्लास में पढ़ा है साधान व्याज क्या होता है मूल धन क्या होता है चकरवरती व्या है हमारा लेकिन अब थोड़ा सा हमें इसे रिवाइज करने की जरूरत है अब देखिए सबसे पहले हम यह देखते हैं कि साधान ब्याज जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है और साधान ब्याज मूलधन वगरा क्या होते हैं यह देखते हैं देखिए सबसे पहले बात आती ह मूल धन, मूल धन क्या होता है? मूल धन वो होता है दोस्तों जो हमारी सुरू की जो कोश्ट होते हैं, जो पैसे हम किसी से लेते हैं, यानि कि जो हमारी ओरिजिनल कोश्ट होते हैं, उसे हम कहते हैं, मूल धन कहते हैं, दर कहते हैं, यानि कि जो रेट होता है, यानि कि दो पर बात करते हैं कि साधान व्याज निकालने का फॉर्मॉला क्या है तो इसका है दोस्तों मुल्धन गुना में दर गुना में समय बटे में सो और यह हमने जो पिछली क्लासिस होती थी दसमें क्लास में बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है तो यह दोस्तों बिलकुल सिंपल ये आपको याद रखना है अब उसके बाद में आता है दोस्तों अगर हमारे पास दर निकालने हो दर नी दी ब्याज मुलधन समय दिया हुआ हो तो दर कैसे निकालेंगे तो इसका फॉर्मला ये है दोस्तों ब्याज गुना में सो बटे में मुलधन गुना में समय तो इस तर जो एक और important आता है वो है दोस्तो चक्रवर्ती ब्याज अब चक्रवर्ती ब्याज का जो formula वो ये है दोस्तो मूलधन इंटु में one पलस में दर बटे में सो ये इसका formula है और इसकी जो power है दोस्तो वो होगी समय होगी और उसमें से फिर जो मूलधन हमारा है वो हम माइनस कर देंगे और एक और चीज इसके इंदर आते है दोस्तो वो है मिसरधन मिसरधन क्या होता है ब्याज पलस में मूलधन का जोड होता है तो दोस्तो ये basic formula है आप एक वर इन सभी को देख लेना याद कर लेना जैसे तैसे करके क्योंकि इसमें से question आने की काफी संभावना है दोस्तो अब इसमें ये देखते हैं दोस्तो एक question है इसको करके देखते हैं सालाना 12% की दर से एक निस्चित रासी को दोगना होने में कितना समय लगेगा ये कह रहा है कि हमारे पास कोई रासी है और उस पे 12% का ब्याज लगाते हैं तो उसे दोगना होने में कितना टाइम लगेगा ये हमें दिया हुआ है यहां पे रासी है वो नहीं दिया हुई वो हमें अज्यूम करनी पड़ेगी अब हम मान के चलते हैं हमने माल लिया कि जो मूल धना है हमारा वो हमने माल लिया दोस्तो दोस्तो हमने माल लिया और जो दर है दोस्तो दर कितनी है यहां पे 12% ये दोस्तो माना है दोस्तो ये एज्यूम किया है हमने और अब देखिए इसके अंदर क्या पूछा time हमें निकालना है समय यहाँ पे हमें निकालना है और जो ब्याज है दोस्तो ब्याज क्या होगा अब देखी इसके अंदर यहाँ पे इसने कहा है कि एक निश्चित रासे को दोगना होने में यानि कि वो दोगना हो जाते है कुछ टाइम बाद में कितनी हो जाती है दोगना हो जाती है तो यहां पे 200 का दोगना कितना होगा दोस्तो चैर्शो होगा तो ब्याज कितना होगा दोस्तो ब्याज जो है इंटरेस्ट कितना होगा चैर्शो माइनस में 200 हम कर लेते हैं कितना आजाए हमारे पास? 200 यहां पे आजाएगा. ठीक है, यह क्या आगया हमारे पास? यह आगया, ब्याज आगया, 200 रुपए ब्याज लगा है. ठीक है, और अब हम देखते हैं, कि यह हमारे पास ब्याज आगया, तो इसका समय कैसे निकालेंगे? यह देखिए, अब देखिए, दोस्तों, ब्याज यहां पे हमने निकाल लिया, 200 रुपए निकाल लिया, ठीक है, अब यहां पे टाइम निकालेंगे, टाइम किस तरीके से निकालेंगे, उसका फॉर्मूला देखिए, दोस्तों, यहां पे ब्याज गुना में 100, बटे में मु मुलधन कितना था हमारे पास? 200 ही हमारे पास मुलधन था, हमने माना था ला कि माना कि सरू की गा हमारे 200 रुप रुप है आएगा और 8.33 को हम क्या कह सकते दोस्तो आठ साल और 4 महीने हम इसको कह सकते हैं तो इस तरह से यहाँ पे इस कांसर D आ जाएगा तो इसी तरीके से थोड़े complicated question देंगे वो हमें करने होंगे लेकिन आप practice करोगे तो आपको यह सभी के सभी question आ जाएगा आप इन formula को याद और इसके अंदर क्या कहा जाता कि इसके अंदर हमें के series दे दी जाते हैं जैसे एक से लेके 50 तक 100 से लेके 200 तक और उनमें पूछा जाता है कि इनमें even number का जोड़ क्या होगा या natural number का जोड़ क्या होगा तो इन question को हम किस तरह से करेंगे बिलकुल अरसानी से यह देखते है यह देखे इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है कि find the sum of all first 50 natural number इसने कहा है कि सरू के 50 प्राकरतिक संख्याओं का योग क्या होगा सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि प्राकरतिक संख्याओं क्या होते हैं प्राकरतिक संख्याओं जैसे 1,2,3,4,5,6 इस तरीके से continue जो चलती जाए उसे हम कहते हैं प्राकरतिक संख्याओं कहते हैं तो यह कहते हैं तो यह कहते हैं एक से लेके 50 तक जो संख्याओं उनका जोड कितना होगा वो हमें बताना है अगर हम ऐसे manually जोडने लगे 1,2,3,4,5 तो ऐसे में हमारा बहुत ज्यादा time लग जाएगा अब देखे इन्होंने कहाए कि natural number और natural number का formula यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है अब बात आते है N, N यहाँ पे क्या होगा, N वो होगा सबसे last की जो ट्रम हमें दी हुई होते हैं वो N, N होता है अब देखे इसमें यह formula में put करके देखते हैं, N यानि कि 50 into में N पलस में 1, यानि कि 50 पलस में 1 यहाँ पे हमने कर दिया और बटे में 2 हमने यहाँ पे कर दिया इस तरीके से, अब देखे दो से यह 50 कटेगा तो कितना जाए है, 25 यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आएगा, आगे हम लिख लेते 25 into में 51 हो गया, ठीक है, अब 25 को 51 से कर सकते हैं दोस्तों और ज्यादा से ज्यादा पांच सेकंड लगते हैं यह सब करने में, लेकिन अगर आप मैनुवली तरीके से करते हैं, जोड़ जोड़ के देखते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है, तो इसलिए हमें फॉर्मूले भी याद होना जाएगा दोस्तों 50 इंटों 51 जब हम 50 और 51 को मल्टिप्लाइ करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आजाएगा 2550 इसका अनसर आजाएगा तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से इसको कर सकते हैं और अगर यह ओड नमबर की बात कर ले यानिकि विसम संख्या की बात कर ले तो उसका फॉर्मला यह लगेगा इवन वो होते जैसे 246810 को हम इवन नमबर कहते हैं तो यह कोशन वैसे ज्यादा बार तो नहीं आया है अभी आया है जून 2019 में पहले इस तरह कोई कोशन नहीं आया है तो आप थोड़ा सा ध्यान दे लेना वैसे बहुत ज्यादा इंपोर्ट तो नहीं है यह और आगे देखते हैं दोस्तों यह जो कोशन है हमारा करीब 3-4 बार अभी तक आ चुका है और यह जून 2019 के एक्जाम में भी आया था इस तरह का कोशन इसमें क्या होता है दोस्तों चार चीज़ें दिवे होते हैं और उनमें पूसा जाता कि कौन सी चीज द गोमती के किनारे बसता है और रीसी केस इलावाद और पटना ये गंगा किनारे बसते हैं तो इस तरह से हमें अलग देखना की कौन सा अलग है अब इस से रिलेटिड कुछ और कोशन देख लेते ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए अब यह देखे दोस्तों उधान 48 एक सब्द का चैन करे जो सम्हों में दूसरे सब्दों से मेल नहीं खाता अब देखे यहां पर क्लेंडर है तिथी है मास है दिवस है अब यहां पर बिलकुल असानी से हम देख सकते कि क्लेंडर मास तिथी यह सारी किस के अंदर आती है क्लेंडर के अंदर आती है यह जो त खित ऐसे सब्दों का चैन करें जो सम्हों में दूसरे सब्दों से मेल नहीं खाते हैं अब देखें मयूर दिया है गिद्ध दिया है हंस दिया है चिडिया दिया है तो इसके इंदर जो हंस जो है हंस बिलकुल अलग हो जाया क्यों हो जाया दोस्तों इन सब में केवल हंसी जल तर हंसी पानी के अंदर तहरता हुआ हम देखते हैं और इसके अलावा जैसे इस तरह के कोशन भी आ सकते हैं हमारे एक्जाम के अंदर कि इन्होंने दियाओ जैसे लोहा कोपर अब जिंक के आगे क्या आएगा वो हमें बताना है तो सबसे पहले हमें इन दोनों के अंदर रिलेशन देखना होता है इन तीनों के अंदर भी हम रिलेशन देख सकते हैं क्या रिलेशन है और फिर इसमें से देखते हैं कोन इनमें से मैच कर रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो निकल और लोहा पावर जिंक यह क्या है कि सोलिड स्टेट में होते हैं तो यह क्या होगा ठोस धातू होगी यह हमारी अप्सन नमबर सी इसका बिलकुल सही हो जाएगा लेकिन जो ए, बी और डी क्यों नहीं होगा वो सोलिड स्टेट में नहीं होता, जो कारवन जो होती है, वो क्या होती है, गैस के रूप में होती है और जो पारा जो होता है, वो हमारा लिक्विड रूप में होता है, तो इस तरह से यह जो निकल जो है, इन चारों से तीनों से अलग है तो यहां से हमें अंसर निकल जाएगा अब आगे है दोस्तो हमरे पास आलू गाजर मूली अब इन तीनों से देखते कि कौन सा मेल खाता है अब देखिए इसने दिया है टमाटर, पालक, तिल और मूंगफली अब देखिए यहां पे आलू गाजर मूली, यह तीनों के तीनों किया है जमीन के अंदर उगते हैं यानि कि ऐज़ज़द टाइप में होते हैं इसी तरीके से जो मूंगफली है वो भी जमीन के अंदर उगती है तो यहां से हमारा अंसर क्या जाए दोस्तों कमेंट कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन जरू दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को सानी से देख सके थैंक्यो दोस्तो